नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोग का एक शानदार से वीडियो में। तो हाल ही में आप देखे होंगे टीवीएस का जो है सबसे प्रीमियम इलेक्ट्रिक स्कूटर दुबई में लॉन्च किया गया है, उसका नाम है tvs x. तो इसका जो अगर हम इंडिया में इसके कंपटीशन की बात कर लेते हैं तो जितने भी इंडिया में आज के टाइम में प्रीमियम स्कूटर हैं उसी से इसका डायरेक्ट कंपटीशन होने वाला है। जैसे मान लीजिए कि आप ola की S one Pro जो जनरेशन टू वाली अभी जल्दी लॉन्च हुई है उससे इसका कंपटीशन होने वाला है। एथर की अगर बात कर लेते हैं तो फोर फिफ्टी एक्स वाला जो एथर का जो है उससे भी इसका कंपटीशन होने वाला है। simple one electric scooter है उससे भी इसका जो है कंपटीशन होने वाला है। तो कहीं ना कहीं अगर बाकी इन तीनों स्कूटर की बात कर लेते हैं तो ये इंडिया में पहले से ही हैं, तो इनकी मार्केट अलग है। अगर हम tvs x की बात कर लेते हैं जिसकी अगर काफ़ी जो मस्कुलर लुक आप देखने को मिल जाएगा, आप अगर यहाँ पे देख रहे होंगे, अगर इसकी लुक की बात कर लेते हैं तो काफ़ी आप देखेंगे मस्कुलर लुक आपको देखने को मिल जाएगा। अभी तक आप देखेंगे कोई भी इलेक्ट्रिक स्कूटर इसके जैसा जो है जो है look wise muscular look wise कोई इलेक्ट्रिक स्कूटर आज के टाइम में इंडिया में नहीं है। खासकर अगर इसके पीछे की डिजाइनिंग की बात कर लेते हैं तो आप देखेंगे ये मैक्सी सा स्कूटर आपको देखने को मिल जाएगा। बाइक और स्कूटर के बीच का जो कॉम्बिनेशन होता है वही स्कूटर आपको देखने को मिल जाएगा। तो क्या ये स्कूटर है इन चारों स्कूटर का मार्केट को खराब कर पाएगा, आज के इस वीडियो में जानेंगे। अगर आप इलेक्ट्रिक स्कूटर लेने के लिए सोच रहे हैं तो आपके लिए वीडियो परफेक्ट होने वाला है, क्योंकि अगर आप पैसा लगाने जा रहे हैं प्रीमियम स्कूटर में किसी, तो आपको tvs x के लिए वेट करना चाहिए कि नहीं वेट करना चाहिए। आज के इस वीडियो में अगर आप लास्ट तक बने रहते हैं तो आपको वीडियो में समझ में आ ही जाएगा कि हमको इस स्कूटर के लिए रुकना चाहिए कि नहीं रुकना चाहिए। ola की S one Pro है, इसमें कुछ बदलाव किए गए थे जो जनरेशन टू वाली जो लॉन्च हुई थी, इसमें आप देखेंगे फ्रंट में जो है आपको ट्विन टेलीस्कोपिक सस्पेंशन आपको देखने को मिल जाएगा। अगर यहीं पे अगर इसकी बात करते हैं फ्लोर बोर्ड की, तो इसकी फ्लोर बोर्ड को जो है यहाँ पे फ्लैट किया गया था ताकि बैठने उठने में आसानी रहे। और तीसरा जो इसमें बदलाव किया गया था वो यहाँ पे आप देखेंगे जो ग्रैब हैंडल है उसको यहाँ पे चेंज किया गया था, तो इससे जो है मजबूती इस स्कूटर की बनी हुई है। बाकी यहाँ पे आपको एथर की फोर फिफ्टी एक्स वाला सबसे टॉप वाला मॉडल आपको देखने को मिल जाएगा। इसमें आप देखेंगे ब्लू के साथ जो है ब्लैक का कॉम्बिनेशन रखा गया है। ऊपर जो है आपको simple one electric scooter आपको देखने को मिल जाएगा। तो आज के इस वीडियो में इंडिया में जितने भी प्रीमियम स्कूटर हैं उससे इसका डायरेक्ट कंपटीशन होने वाला समझाऊंगा, तो आप वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, वीडियो थोड़ा सा लंबा होने वाला है। तो इन सब के लिए मैंने डिटेल में कुछ टेबल भी बनाया, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आप यहाँ पे देखेंगे मैं चारों स्कूटर के बीच में डिटेल करने के लिए जो कंपेरिजन अच्छे से करने के लिए मैं अच्छे से यहाँ पे एक टेबल बना के पहले से रखा हूँ। मैं जो भी वीडियो बनाता हूँ काफ़ी मेहनत करके बनाता हूँ, तो आप वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, फुल डिटेल में आपको जानकारी मिल जाएगी। मैंने असेंडिंग ऑर्डर में यहाँ पे रखा है, क्यों रखा है, क्योंकि इसकी प्राइसिंग जो है जो सबसे कम है उसको पहले रखा है, जो सबसे ज़्यादा है उसको बाद में रखा है। तो सबसे पहले हम इन गाड़ियों की प्राइसिंग की ही बात कर लेते हैं। तो आप यहाँ पे देखेंगे पहले हम ola की S one Pro की बात कर लेते हैं। आप देखेंगे इन चारों स्कूटर में सबसे सस्ती अगर कोई स्कूटर है तो आपको ola की S one Pro ही देखने को मिल जाएगी। वन पॉइंट फोर एट लाख के आपको यहाँ पे स्कूटर देखने को मिल जाता है। यहीं पे हम आते हैं simple one electric scooter में, तो ये आपको दूसरे नंबर पे जो है महंगा देखने को मिल जाता है, वन पॉइंट फाइव लाख का आपको देखने को मिल जाता है। अगर यहीं पे हम तीसरे स्कूटर की बात कर लेते हैं, एथर की four fifty X generation three, ये आपको one point six nine lakh जो आपको देखने को मिल जाता है। ये एक्स शोरूम प्राइसिंग है सारी। यहाँ पर आप देखेंगे tvs x, थोड़ा सा आपको यहाँ पे ओवर प्राइस देखने को मिल जाएगा। मैं डेफिनेटली इससे थोड़ा सा डिसअपॉइंट हूँ, मुझे लगा था कि मतलब इतना ज़्यादा महंगा नहीं होगा। ये टू पॉइंट फाइव लाख में आपको ये आपको स्कूटर देखने को मिल जाता है। ये एक्स शोरूम प्राइसिंग है। बाकी तो लगभग ये मान के चलिए कि ये तीन अस्सी के आसपास ये स्कूटर पड़ने वाला है। तो यहाँ पे कुछ आपको इस तरीके का प्राइसिंग देखने को मिल जाएगा। अगर इन गाड़ियों के बीच में अगर हम इसकी एक्सेलेरेशन की बात कर लेते हैं तो आप देखेंगे Zero to forty K M P H जाने के लिए अगर एक्सेलेरेशन की बात कर लेते हैं ola की S one Pro, तो आप देखेंगे टू पॉइंट सिक्स सेकंड का जो है टाइमिंग लेती है। वहीं पे अगर हम simple one की बात कर लेते हैं तो ये टू पॉइंट सेवन सेकंड का जो है यहाँ पे टाइमिंग लेती है। अगर यहीं पे हम Ather four fifty X generation three की बात कर लेते हैं तो थ्री पॉइंट थ्री सेकंड का ये देखेंगे यहाँ पे टाइम लेने वाला है। और यहाँ की टी वी एस x जो अभी जल्दी ही लॉन्च हुई है, सबसे ज़्यादा महंगी वाली जो आपको स्कूटर देखने को मिल जाएगी, तो अगर इसकी हम बात कर लेते हैं तो ये भी टू पॉइंट सिक्स सेकंड ही टाइम लेती है। तो आप यहाँ पे देखेंगे ola S one Pro जो सबसे सस्ती है और यहाँ पे देखेंगे टी वी एस x जो सबसे सबसे महंगी है इस लिस्ट में। तो आप देखेंगे अगर इनकी एक्सेलेरेशन की बात कर लेते हैं दोनों का लगभग सेम आपको देखने को मिल जाएगा, दोनों का एक्सेलेरेशन लगभग सेम का सेम ही है। अगर यहाँ पे simple one की बात कर लेते हैं तो ये दूसरे नंबर पे आती है और यहाँ पे आप देखेंगे एथर की बात कर लेते हैं तो तीसरे नंबर पे आती है थ्री पॉइंट थ्री सेकंड। तो कुछ चीज़ें ऊपर से स्टार्ट कर लेते हैं। तो अगर ola S one Pro की बात कर लेते हैं बैटरी की, तो आप यहाँ पे देखेंगे फोर किलो वाट और की इसमें आपको बैटरी देखने को मिल जाएगी। जनरेशन टू वाला है, जो जनरेशन इससे पहले वाला था उसमें बैटरी थोड़ी सी कम थी, लेकिन इसमें आप देखेंगे फोर किलो वाट और की बैटरी इसमें यूज की गई है। वहीं पे अगर हम इसकी simple one electric scooter की बात कर लेते हैं तो ये फाइव किलो वाट और की इसमें बैटरी यूज की। इस लिस्ट में बस वही स्कूटर हैं जो सबसे टॉप वाले मॉडल वाले आपको देखने को मिल जाएंगे। तो simple one में आपको फाइव किलो वाट और की बैटरी देखने को मिल जाएगी। अगर हम Ather four fifty x की बात कर लेते हैं तो थ्री पॉइंट सेवन जो है यहाँ पे किलो वाट और की इसमें बैटरी यूज की गई है। और यहाँ पे देखेंगे जो प्रीमियम स्कूटर टी वी एस की तरफ से लॉन्च की गई है, अगर उसकी हम अगर बैटरी की पैक की बात कर लेते हैं तो four point four four kilo watt hour की इसमें बैटरी यूज की गई है। तो आप एक चीज़ में इसमें ध्यान देखेंगे, इसमें अगर सबसे बड़ी किसी की बैटरी है तो आपको simple one electric scooter का आपको बैटरी देखने को मिल जाएगा। ये सारे जो लिथियम आयन वाली बैटरी आपको देखने को मिल जाएंगे। इसीलिए जो आप देखेंगे simple one electric scooter का रेंज भी आपको सबसे ज़्यादा देखने को मिल जाएगा। अभी हम रेंज की बात करेंगे। फिलहाल में अगर हम बैटरी पैक की बात कर लेते हैं तो इसमें सबसे जो है लिस्ट पे नंबर वन पे आता है वो होता है simple one electric scooter. इसमें अगर हम इसमें पीक पावर की बात कर लेते हैं तो सबसे पहले ola S one Pro में आप देखेंगे इलेवन किलो वाट our का इसमें पीक पावर आपको देखने को मिल जाएगा और simple one में eight point five kilo watt hour का इसमें पीक पावर देखने को मिल जाएगा। एथर फोर फिफ्टी एक्स में आपको सिक्स पॉइंट फोर किलो जो है वाट का इसमें आपको पावर देखने को मिल जाता है। वहीं पे हम टी वी एस एक्स की बात कर लेते हैं तो इलेवन किलो वाट का इसमें आपको पावर देखने को मिल जाएगा। मतलब अभी तक जो है अभी जनरेशन टू वाला जो ola की लॉन्च हुई है, अगर इससे पहले जो है ये गाड़ी लॉन्च हो गई थी सबसे ज़्यादा जो बड़ी जो है आपको पीक पावर देखने को मिल जाता है। लेकिन जो ola की S one Pro जब लॉन्च हुई है उसने जो अपनी जो पीक पावर को बढ़ा के जो है इलेवन किलो वाट कर दिया था। तो यहाँ पे भी आप देखेंगे और पावर की बात कर लेते हैं तो पावर फिगर में जो है टी वी एस की एक्स और ये दोनों आपको सेम पावर फिगर देखने को मिल जाएंगे इलेवन किलो वाट। और यहाँ पे एक्सेलेरेशन भी आप देखेंगे, इसीलिए आप दोनों का सेम देखने को मिल जाएगा। इलेवन किलो वाट का इसका भी है, इलेवन किलो वाट एक्सेलेरेशन भी टू पॉइंट सिक्स सेकंड और यहाँ पे एक्सेलेरेशन भी दोनों को टू पॉइंट सिक्स सेकंड देखने को मिल जाएगा। मतलब इतना डिटेल में वीडियो आपको कोई नहीं बताएगा, तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। अगर मेरे चैनल पर हैं तो इसके लिए करना बस यही है कि एक लाइक करते जाइएगा। बिल्कुल डिटेल में आपको वीडियो यहाँ पे मिल जाएगा, आपको कहीं किसी और से पूछने की जरूरत नहीं है। डायरेक्ट अपना स्कूटर जो है आप बुक करा सकते हैं। अगर आपको रुकने लायक होगा तो आप टी वी एस एक्स पे भी रुकेंगे। इसी वीडियो को डिटेल में आपको सारा कुछ पता चल जाएगा।
अगर इन गाड़ियों की रेंज की बात कर लेते हैं, क्योंकि अगर हम किसी भी इलेक्ट्रिक स्कूटर लेने के लिए सोचते हैं तो हम रेंज को कहीं ना कहीं ध्यान में ही रखते ही रखते हैं, क्योंकि इलेक्ट्रिक स्कूटर का मतलब ही है कि हमको अच्छा से अच्छा रेंज दे, जो पेट्रोल से अच्छा हमको यहाँ इसका रेंज होना चाहिए। कम से कम एक सौ पंचानवे किलोमीटर का यहाँ पे जो ola की तरफ से जो यहाँ पे रेंज आपको देखने को मिल जाएगा। अगर simple one की बात कर लेते हैं तो दो सौ बारह किलोमीटर का जो है यहाँ पे रेंज देखने को मिल जाएगा, मतलब दो सौ बारह दो सौ बारह मतलब समझ रहे हैं दो सौ बारह इसका किलोमीटर क्यों है, क्योंकि अगर इसमें आप देखेंगे बैटरी सबसे बड़ी यूज की है, फाइव किलो वाट our की इसमें बैटरी यूज की गई है, इसीलिए आप इसका रेंज भी देखेंगे काफ़ी ज़्यादा आपको देखने को मिल जाएगा। यहीं पे हम इसकी एथर फोर फिफ्टी एक्स की बात कर लेते हैं जनरेशन थ्री की, तो वन फोर्टी सिक्स किलोमीटर का जो है आपको यहाँ पे जो है रेंज देखने को मिल जाएगा। और जो यहाँ पे टी वी एस x launch की गई है जो तेईस तारीख को बुर्ज खलीफा, मैं बार बार इसलिए बोल रहा हूँ काफ़ी बढ़िया इसका जो है इवेंट रहा है। तो यहाँ पर आप देखेंगे फोर वन फोर्टी किलोमीटर जो है आपको यहाँ पर रेंज देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर इन चारों में अगर सबसे ज़्यादा रेंज की बात कर लेते हैं तो आपको simple one electric scooter ही आपको ज़्यादा देखने को मिल जाएगी। प्राइसिंग देखिए आपको दूसरे नंबर पे आ जाती है, लेकिन जो है जो इसकी अगर रेंज की बात कर लेते हैं तो सबसे नंबर वन पे आती है। यहाँ पे अगर उसके बाद उसके बाद दूसरे नंबर पे आती है one ninety five kilometre Ola S one pro, उसके बाद जो है वन फोर्टी सिक्स की जो है एथर की फोर फिफ्टी एक्स, और सबसे कम जो है टी वी एस x. सबसे अगर प्राइसिंग की बात करें तो सबसे ज़्यादा है टी वी एस x, और सबसे कम किलोमीटर जाएगी तो टी वी एस x. जिसके पास थोड़ा सा पैसा ज़्यादा होता है वो ये नहीं सोचता है कि ये कितने किलोमीटर जाएगी कितने किलोमीटर नहीं जाएगी। तो ये बस प्रीमियम लोगों के लिए मुझे लग रहा है मार्केट में लाई गई है। अगर हम इसकी टॉप स्पीड की बात कर लेते हैं ola s1 Pro की, तो टॉप स्पीड एक सौ बीस का आपको देखने को मिल जाएगा। यहीं पे अगर हम इसकी simple one की बात कर लेते हैं तो एक सौ पाँच आपको देखने को मिल जाएगा। एथर की बात कर लेते हैं तो नब्बे का देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे देखेंगे टी वी एस x जो है एक सौ पाँच का देखने को मिल जाएगा। यहीं पे आप देख लेंगे कि ola s1 Pro जो सबसे सस्ती है उसकी अगर टॉप स्पीड की बात कर ले तो सबसे ज़्यादा है एक सौ बीस को जो है स्पीड से बढ़िया भाग सकती है। दूसरे नंबर पे अपनी टी वी एस x भी आती है और अपना simple one भी अपना दूसरे नंबर पे आती है एक सौ पाँच एक सौ पाँच। बाकी नब्बे पे जो है आपको यहाँ पे देखेंगे फोर फिफ्टी एक्स आपको जनरेशन थ्री वाली देखने को मिल जाएगी। अभी तक हम इस प्राइसिंग की बात कर लेते हैं तो मुझे सबसे ज़्यादा pricing Ather four fifty X का लगता था, इसीलिए मैं इसका जो है वीडियो नहीं बनाता था। One point six nine lakh जो है आपको एक्स रूम प्राइस में देखने को मिल जाता था। लेकिन जैसे ही टी वी एस x जो है लॉन्च हुई है, मुझे मेरा जो सारा जो मन में सोच रखे तो वो सारा कुछ गलत हो गया। और यहाँ पे सबसे जो है ज़्यादा प्राइसिंग वाला आपको जो है टू पॉइंट फोर लाख ढाई लाख में जो है आपको टी वी एस x आपको देखने को मिल जाएगा। तो अगर सबसे टॉप स्पीड की बात कर लेते हैं तो ola s1 Pro आपको देखने को मिल जाएगी। बूट स्पेस की अगर इन स्कूटर की बात कर लेते हैं तो ये छत्तीस लीटर का Ola S one Pro, Simple One में तीस और एथर में बाईस और जो है टी वी एस x में उन्नीस। आप देखिए सबसे ज़्यादा बूट स्पेस जो है आपको थर्टी सिक्स लीटर का आपको ola s1 Pro में देखने को मिल जाएगा। जो है प्राइसिंग सबसे कम है और सबसे जिसमें ज़्यादा प्राइसिंग है उसमें उन्नीस लीटर का ही आपको देखेंगे वो देखने को मिल जाएगा। बाकी ये तीस लीटर, ये बाईस लीटर आपको देखने को मिल जाएगा। यहीं पर हम इन गाड़ियों के चार्जिंग टाइम की बात कर लेते हैं तो ola s1 Pro जो है साढ़े छः घंटे में फुल चार्ज हो जाती है। ये मैंने जीरो टू एट्टी परसेंट नहीं लिखा है, मैंने फुल चार्ज का ही लिखा है। तो साढ़े छः घंटा जो है अपना फुल चार्ज हो जाती है। वहीं पर simple one की बात कर रहे हैं छः चालीस के हिसाब से ये भी जो है फुल चार्ज होने वाली है। और यहीं पर जो है एथर फोर फिफ्टी एक्स की बात कर लेते हैं पाँच घंटा चालीस मिनट आपको देखने को मिल जाएगी। यहीं पे हम टी वी एस x की बात कर लेते हैं तो ये जीरो टू एट्टी परसेंट वाला ही आपको देखने को मिल जाएगा। अगर इसकी हम Zero to eighty percent charge होने में लगभग जो है तीन घंटा चालीस मिनट का टाइमिंग लेता है। तो मान के चलिए अगर हंड्रेड परसेंट चार्ज करने में मान के चलिए वही कि साढ़े चार घंटा से ऊपर ही आपको यहाँ पे टाइम लगने वाला है। तो टी वी एस एक्स की चार्जिंग की बात आपने देख लिया। तो मैंने आपको यहाँ पे बारीकी से हर चीज़ समझा दिया है। यहाँ पर आप देखेंगे जो टी वी एस एक्स है प्राइस में सबसे ज़्यादा है, लेकिन आप देखेंगे अगर रेंज की बात कर लेते हैं तो रेंज में सबसे कम है। ये चीज़ मुझे बहुत ज़्यादा ख़राब लगा इस स्कूटर के बारे में। बाकी अगर प्रीमियमनेस की बात कर लेते हैं तो इससे बड़ा प्रीमियमनेस जो स्कूटर आपको अभी तक मार्केट में देखने को नहीं मिल जाएगा। काफ़ी बड़ा मस जो है मैसिव सा स्कूटर आपको देखने को मिल जाता है। बाकी अगर इस लिस्ट में मुझे सबसे अच्छा जो स्कूटर लगा है वो हमेशा की तरह Ola S one Pro ही लगा है, क्योंकि इसमें आप देखेंगे प्राइसिंग सबसे कम है और फीचर्स इसमें सबसे ज़्यादा आपको देखने को मिल जाएगा। यहीं पे अगर हम सबसे ज़्यादा रेंज की बात कर लेते हैं तो simple one जो है इलेक्ट्रिक स्कूटर आपको सबसे ज़्यादा रेंज में आपको देखने को मिल जाए। फिलहाल मैंने आपसे कहा था कि मैं इनके जो है ऑफिशियल वेबसाइट पे भी आपको लेकर चलूँगा, तो मैं ले चलता हूँ आपको इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे। चारों स्कूटर के ऑफिशियल वेबसाइट में आपको लेके चलता हूँ। तो सबसे पहले आ जाते हैं टी वी एस एक्स की बात कर लेते हैं। तो इसमें क्या क्या आपको देखने को मिल जाता है, ये आप देखेंगे आयरन मैन के सूट की तरह ही आपको यहाँ ऊपर का आगे का आपको डिजाइन देखने को मिल जाएगा। मुझे पर्सनली ऐसा लग रहा है, अभी मैंने जितना भी रिव्यू देखा है अभी तक इलेक्ट्रिक स्कूटर का कोई इसके बारे में ये नहीं कह रहा है, मुझे तो यही लगता है कि ये आयरन मैन का जैसा सूट ही है। देखें इसके थ्री सिक्सटी व्यू आप यहाँ पे देख सकते हैं, काफ़ी मेसी से आपको यहाँ पे बड़ा सा स्कूटर देखने को मिल जाता है। लेंथ भी आपको काफ़ी अच्छा खासा देखने को मिल जाएगा। अगर बात करते हैं टी वी एस जो एंटॉक है उसी तरह यहाँ पे आपको मस्कुलर लुक देखने को मिल जाएगा। Four point four four kilowatt का यहाँ पे बैटरी बड़ी सी यूज की गई है। अगर इसकी हम बात कर लेते हैं टायर प्रोफाइल की, तो दोनों में है बारह बारह इंच का आपको ट्यूबलेस टायर देखने को मिल जाता है। दो सौ बीस एम एम का जो है आगे जो है आपको डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाता है। एक सौ पंचानवे का आपको पीछे जो है डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाता है। पीछे जो आपको मोनोशॉक ऑब्जर्वर वाला सस्पेंशन आपको देखने को मिल जाता है, क्योंकि यहाँ पे आप देखेंगे इस स्कूटर को काफ़ी जो मैक्सी साइज स्कूटर बनाया गया है, तो इसीलिए जो सस्पेंशन भी उसी तरीके का यूज किया गया है। बीच में आपको डी आर एल भी है और ये जो फ़ोन से ही सारा कुछ कनेक्ट होने वाला है। यहाँ पर आप देखेंगे दो है कॉर्निंग लाइट का भी आपको सिस्टम देखने को मिल जाएगा। मैं चीज़ें जल्दी जल्दी इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि जो है वीडियो बहुत बड़ा लंबा हो जाएगा, इसलिए मैं चीज़ें जल्दी जल्दी खींच रहा हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे टर्न इंडिकेटर भी आपको देखने को मिल जाएगा। अगर नीचे आते हैं तो क्या क्या देखने को मिल जाता है मैं बता देता हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे इसकी चेचिस की डिजाइनिंग भी आपको किस तरीके के देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर सारा कुछ दिखाया गया है। यहाँ पर बैटरी प्लेसमेंट आप देखने को मिल जाएगा। बाकी टेन पॉइंट टू इंच का जो है यहाँ पे टी एफ टी डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा। एक चीज़ सबसे बढ़िया इसमें आपको देखने को मिल जाएगा क्योंकि इसका जो डिस्प्ले है वो काफ़ी बढ़िया आपको देखने को मिल जाएगा। इसके डिस्प्ले को आप टिल्ट भी कर सकते हैं, मतलब अपने तरफ मोड़ भी सकते हैं। इस तरीके का इसमें आपको डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा। रेंज की बात कर लेते हैं तो वन फोर्टी का आपको रेंज देखने को मिल जाएगा। टॉप स्पीड एक सौ पाँच, पीक पावर इलेवन किलोवाट और एक्सेलेरेशन जो है आपको टू पॉइंट सिक्स सेकंड का आपको देखने को मिल जाएगा। मैंने ये चीज़ आपको पहले ही बता दिया है। अगर इसकी चार्जिंग की बात कर लेते हैं तो यहाँ आप देखें नौ सौ पचास वाट का यहाँ पे जो है चार्जर यूज किया गया है और ये जो है जीरो से जो है एट्टी परसेंट चार्ज करने में तीन घंटा चालीस मिनट का टाइमिंग लेती है। ये सब चीज़ इसमें आपको देखने को मिल जाएगा। ये था टी वी एस एक्स का जो है बुर्ज खलीफा के सामने लॉन्च हुई थी। अब हम चलते हैं Ola S one Pro के है जो ऑफिशियल वेबसाइट पे। यहाँ पर आप देखेंगे Ola S one Pro आपको देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे वन नाइन्टी फाइव का जो है आपको सर्टिफाइड रेंज देखने को मिल जाएगा। अगर ट्रू रेंज जो है डेढ़ सौ एक सौ साठ के आसपास आता है। इलेवन किलो वाट का यहाँ पीक पावर, एक सौ बीस का टॉप स्पीड देखने को मिल जाएगा। और क्या क्या चीज़ें हैं मैं दिखा देता हूँ।
रेंज आपको ये सब चीज़ें दिखा रहा है। रेंज कितना दिखा रहा है, one ninety five, top speed one twenty, zero to forty two point six second में एक्सेलरेशन दिखा रहा है। और यहाँ पे कलर कॉम्बिनेशन की बात कर लेते हैं, पांच कलर आपको देखने को मिल जाते हैं। सबसे पहले जेट ब्लैक, वाइट, ये आपको स्टेलर कलर है सॉरी, और ये आपको जो है मिडनाइट ब्लू है, और ये आपके जो एमेथिस्ट कलर आपको देखने को मिल जाएगा। देखा जाए एथर एनर्जी पे भी हम चलते हैं तो आप देखेंगे एथर एनर्जी पे क्या क्या देखने को क्या चीज़ है इसमें आप देखेंगे थ्री पॉइंट थ्री सेकंड में इसमें भी एक्सेलरेशन आपको दिया गया, जीरो टू फोर्टी में आपको थ्री पॉइंट थ्री सेकंड में जाएगा। अगर टॉप स्पीड की बात कर लेते हैं तो नाइन्टी के एम पी एच का जो है यहाँ पे टॉप स्पीड आपको देखने को मिल जाएगा। बाकी यहाँ पे इसके इंजन मोटर का डिजाइनिंग आप देख सकते हैं, बैटरी भी आप देख सकते हैं। अब हम चलते हैं simple one electric scooter पे। तो simple one electric scooter किस इस तरीके का आपको देखने को मिल जाएगा। फिलहाल में ये स्कूटर जो है अभी मार्केट में बहुत लोगों के पास नहीं है, कुछ कुछ लोग के पास ही अभी ये स्कूटर गया है। इसकी डिजाइनिंग काफ़ी अच्छा खासा आपको देखने को मिल जाएगी। एथर फोर फिफ्टी एक्स और मुझे सिंपल वन के जो है डिजाइनिंग एक ही तरह का ही दिखता है, कोई इसमें ज़्यादा डिफरेंस आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो simple one electric scooter का सबसे ज़्यादा जो बड़ी पॉइंट है, हाईलाइटेड पॉइंट है, वो यही है कि इसके दो सौ बारह किलोमीटर ये सर्टिफाइड रेंज देता है। यहाँ पर आप देखेंगे सारा कुछ यहाँ पे दिया गया है। अगर इसकी बैटरी की बात कर लेते हैं तो five point zero kilowatt hour की बैटरी यूज की गई है। बाकी कलर की बात कर लेते हैं, ब्रेजन ब्लैक आपको कलर देखने को मिल जाएगा, और ये कौन सा कलर है आपको नम्मा रेड आप कलर देखने को मिल जाएगा, और ये आपको जो है ब्लू कलर आपको देखने को मिल जाएगा, और ये वाइट, और ये आप देखेंगे एक्स कलर आपको देखने को मिल जाएगा, लाइट एक्स आप कलर आपको देखने को मिल जाएगा। तो एक दो तीन चार पाँच कलर भी आप इसमें आपको देखने को मिल जाता है। टी वी एस एक्स अभी जल्दी लॉन्च हुई है, उसके लिए रुकना चाहिए कि नहीं रुकना चाहिए। अगर आप तीनों में से बाकी इन तीनों स्कूटर में से किसी में अगर बुक कराए हैं तो उसके लिए रुकना चाहिए कि टी वी एस एक्स के लिए ही जो है रुकना चाहिए, इन स्कूटर को नहीं लेना चाहिए। अभी तक आपको डिटेल में कंपेरिजन समझ में आ गया होगा, इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाया भी था। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक करते जाइएगा। अगर एक लोग भी आप लोग में से कोई कमेंट करेगा कि मुझे इस जो है इलेक्ट्रिक स्कूटर या फिर कोई बाइक की मुझे वीडियो चाहिए तो मैं डिटेल में इसी तरीके से आपको यहाँ पे वीडियो बना के दे दूंगा। तो अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को लाइक करते जाइएगा।